हेलो वेलकम दोस्तों तो स्वागत है आपका मेरे चैनल पे और मैं विवेकानंद शर्मा आपका फिर से स्वागत करता हूँ एक नई वीडियो में। तो कई स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिन्होंने इस साल एडमिशन लिया है C B C S mode पे, और कई स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो एडमिशन लेने वाले हैं और जो लेना चाहते हैं SOL में। तो उन सब के मन में कई सारे सवाल होते हैं, जिनमें से एक सवाल का मैं आज आंसर देना चाहता हूँ कि वो ये कहते हैं कि हम बीए, हम B.com, हम B.A. ऑनर्स और हम B.A. ऑनर्स पॉलिटिकल कितने साल में कंप्लीट कर सकते हैं। मेरा कहने का मतलब है कि हम, मेरी जो बीए, मेरा जो ग्रेजुएशन कोर्स है वो कितने साल का मैक्सिमम और मिनिमम होता है। तो मैं आज उसी के बारे में आज बात करने वाला हूँ। तो बने रहिए आप मेरी इस वीडियो के साथ, और इसे अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें और शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो शुरू करते हैं वीडियो। तो आप सभी को मैं बताना चाहता हूँ कि पहले ये जो कोर्सेज थे वो छः साल के हुआ करते थे, पर इस बार इसमें एक साल घटा दिया गया है आपका। तो अब जो ये कोर्सेज है जिसमें BA, B.Com, B.A. ऑनर्स पॉलिटिकल और बीए इंग्लिश वगैरह जो है वो आपकी अब पाँच साल की रह गई है। जो आपका कोर्स है वो मैक्सिमम पाँच साल का रह गया है और मिनिमम आप BA, B.Com, B.A. ऑनर्स इंग्लिश, B.A. ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस आप तीन साल में मिनिमम क्लियर कर सकते हैं। तो पाँच साल कैसे, अगर आप एक साल का गैप देना चाहते हैं तो एक साल बाद भी कर सकते हो एडमिशन के बाद। अगर आपकी बैक आती है तो आप बैक को क्लियर करने के लिए आपको पाँच साल की टोटल टाइम मिलेगा। पर हाँ, एक बात ध्यान दीजिए, पाँच साल के बाद अगर आपकी कोई बैक आती है तो आपका दोबारा से एडमिशन होगा। तो इस बात का बिल्कुल ध्यान रखिए। और मेरे, मेरा जो मानना है आपको तीन साल में ही अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट करनी चाहिए, इसलिए आप अपनी स्टडी करते रहे। और जिन्होंने एडमिशन ले लिया है उनको मैं जल्दी से जल्दी इस चैनल पे नोट्स प्रोवाइड कराऊंगा और उनकी जो बुक्स हैं, उनके जो चैप्टर्स हैं, उनको मैं अपनी वॉइस में रिकॉर्ड करके इस चैनल पे अवेलेबल कराऊंगा। और इस चैनल को आप जो नए स्टूडेंट्स हैं, जो नए एस्पिरेंट हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक करें और शेयर करें। Thank you.